इस बीच एक बड़ी खबर आ रहे है, खबर जैपुर से है कि अपसे कुछ दिर बाद करीब साढ़े च्छे बजे राज भवन जाएंगे अशुग गहलूत और राज जिपाल को अपना इस्तिफा स्वापेंगे अशुग गहलूत राज़सान से इस बड़ी खबर जैपुर से शाम साढ़े च्छे बजे राज भवन में अपना इस्तिफा अशुग गहलूत स्वापेंगे राज जिपाल से मुलाकात करेंगे और राज भवन जाकर अपना इस्तिफा स्वापेंगे आशे सिंग भी आवरे साथ जुड़े हुए भवपाल से आशीश बीजेपी के कारयाले में भवपाल से लेकर जैपुर से लेकर दिली तक जश्चन सा महौल है और मैं बात कर रहा थी क्योंकि आप लगातार कॉंग्रिस को कवर कर रहे थे तो कॉंग्रिस ने कमलात ने अपनी बात की मैं देख रहा हूँ कि आप भी हाँ अकेले खड़े हैं क्योंकि बाकी जो हमारे तमाम सही होगी बीजेपी मुख्याले से मौझूद अनके पीछे तो समर्थकूंगा रेला है बीजेपी के क्या कहना है मैं तो खुद गिल्टी फील कर रहा हूँ कि एक तरफ तो व्यूवर्स को आप लोग सेलिब्रेशन का माहोल दिखा रहे हैं अलग-अलग जगों से और यहां मुझे खाली दफ्तर दिखाना हो रहा है बिल्कुल ठीक कह रहे हैं यहां मेरे पीछे कोई नहीं खड़ाई यह कॉंग्रेस का कारयाले है प्रदेश का कारयाले है कॉंग्रेस का भोपाल में और अबसे चंद मिन्टो पहले रोहित यहां से दिखविजे सिंग कमलनात और रंदीप सिंग सुर्जेवाला दिन भर की यहां पर बैठे हुए थे मौनिटर कर रहे थे रिजल्स को और अभी अ वो पहला लाडली बहना योजना बिल्कुल ठीक श्रीनिवास कह रहे थे मुझे लगता है उसको समझने में ही कॉंग्रेस ने गलती कर दी यहां कि स्टेट लीडर्शिप हो जाए सेंटरल लीडर्शिप हो उसका काट ही नहीं ढून पाई उनको समझी नहीं आया कि लाडली बहना इतना बड़ा स्विंग ला सकता है और इस बार एक बार फिर से बहुत बड़ा फैक्टर साबिस हो सकता है और मुझे लगता है दूसरा सबसे बड़ा अगरा माकड़ों को देखें तो जिस कदर श्रिंक हो गई है कॉंग्रेस पाटी वह अपने आप ही बताता है कि बाकी जितने केंडिडेट्स हार गए उनकी विनिबिलिटी ही पार्टी नहीं समझ पाई यानि कि खुद अपने पैर पे कुलहडी मारे ऐसी केंडिडेट्स को खड़ा किये जो चुनाओ जीत ही नहीं सकते थे तो पूरी तरह से मुझे लगता अटर फेरियल कॉंग्रेस का और बहुत सी पिरियस इंट्रोस्पेक्शन करने की जरूरत है बनकुल आश्वी जरूरत आपको रखे आगे